नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं CineMahaul और मैं AjayBrahmatmaj. आज मैं लक्ष्मी का रिव्यू करूंगा। LAXMII AkshayKumar KiaraAdvani की फिल्म है और इसे RaghavendraLawrence ने निर्देशित किया है। इसके निर्माताओं में ShabinaKhan हैं, TussharKapoor हैं, खुद अक्षय कुमार हैं और इतने सारे बड़े नाम जुड़ गए हैं इस फिल्म के साथ। और फिल्म में सहयोगी कलाकारों में ManuRishi हैं, अश्विनी कसलेकर हैं, राजेश शर्मा हैं, शरद केलकर हैं और भी कुछ नए पुराने कलाकार हैं। इस फिल्म के बारे में चर्चा बहुत समय से थी और ऐसा कहा जा रहा था कि तमिल की फिल्म कंचना की यह रीमेक है और यह भी खबर आई थी कि ये कंचना की सारी कड़ियों को मिलाकर बनाई गई हिंदी रीमेक है। हिंदी रीमेक का एडेप्टेशन का काम फरहाद सामजी ने किया है। फरहाद सामजी अक्षय कुमार के प्रिय लेखक हैं और उनकी कॉमेडी फिल्में निर्देशित भी की हैं उन्होंने और लिखी भी हैं। संयोग ऐसा रहा कि वे फिल्में कामयाब हुई हैं। यह फिल्म भी पता नहीं अगर थिएटर में आती तो कितनी कामयाबी इसको मिलती, लेकिन ओटीटी पे आने का एक फ़ायदा दर्शकों को ये ज़रूर है कि आप इसे भगा भगा के देख सकते हैं, यानी बढ़ा बढ़ा के देख सकते हैं अगर आपका दिल ना लगे तो, क्योंकि फिल्म दो घंटे से ज़्यादा की है, लगभग दो घंटे इक्कीस मिनट की फिल्म है और एक घंटे चालीस मिनट तक, एक घंटे पैंतालीस मिनट तक फिल्म में क्या चल रहा है या अगर आप अंदाज़ा लगा दें तो बहुत अच्छी बात होगी। ये सारी पटकथा के ढीलेपन का नतीजा है। पटकथा जिस तरीके से बुनी गई है और फरहाद सामजी ने जो एडेप्ट किया है इसको हिंदी फिल्मों के हिसाब से और अपनी कॉमेडी सेंस के हिसाब से, उसी में इस फिल्म का जिसको कहते हैं भट्ठा बैठा है। जी हाँ, लक्ष्मी कहीं से भी आपको फिल्म देखते हुए कोई किसी प्रकार का उत्साह नहीं देती है। न ये अपनी कॉमेडी से कोई हंसी लाती है, न अपने हॉरर से कोई डर पैदा करती है। ये हॉरिबल कॉमेडी हो गई है एक तरीके से। जी हाँ, माफ़ करें, ऐसे शब्दों का इस्तेमाल नहीं होना चाहिए, लेकिन इतनी नॉनसेंसिकल फिल्म हाल फिलहाल में कोई नहीं दिखी है। हम इक्कीसवीं सदी के दूसरे दशक के समाप्ति पर हैं और तीसरे दशक में पहुंचेंगे। साइंटिफिक टेम्पर नाम की चीज़ एक होती है जो पूरी दुनिया में फैल रही है धीरे धीरे ज्ञान विज्ञान से सारे जो अंधविश्वास हुआ करते थे, भूत प्रेत के टोने हुआ करते थे, वो सब ख़त्म हो रहे हैं, लेकिन यह फ़िल्म उनकी वकालत करती है। और सिर्फ़ वकालत ही नहीं करती है, उस पर ज़ोर देती है। फ़र्क इतना ही है, नवीनता इतनी ही है कि इस बार भूत जो है वो किन्नर है। और इसी बहाने मुख्य कलाकार को, संवाद लेखक को कुछ कहने का मौका मिल गया है, जिसमें वे बताते हैं कि कैसे मेल, फीमेल और ट्रांसजेंडर सब एक होते हैं। और अब तो उन्हें चुनाव लड़ने का भी अधिकार मिल चुका है और तारीख का उल्लेख किया जाता है। जी हाँ, एक ख़ास तारीख बताई जाती है और वो तारीख नई सरकार की तारीख है। अक्षय कुमार ने फ़िल्म में आसिफ का रोल प्ले किया है। उनकी पत्नी कियारा आडवाणी एक हिंदू लड़की हैं और दोनों का प्रेम हुआ है, दोनों ने भाग के शादी की है और शादी करने के बाद से परिवार में तनाव है। उनके लड़की के घर वालों ने लड़के को स्वीकार नहीं किया उसके मुसलमान होने की वजह से। और घर में जो एक तीसरा सदस्य है, जो उनका भतीजा है, उनके साथ रहता है, वह अपनी चाची से पूछता है कि ऐसा क्या है, क्यों नहीं आपके पिताजी आपको पसंद करते हैं? तो बताती है कि चूँकि आसिफ मुसलमान है, इसलिए उनको यह शादी स्वीकार नहीं है। उनका भतीजा बोलता भी है कि अच्छा हिंदू मुसलमान का मामला अभी तक है। बात जब ये कहानी के दो कैरेक्टर और ये डायलॉग आता है तो एक उम्मीद जगती है कि शायद यह फ़िल्म लव जिहाद जैसे जो झूठे आंदोलन चल रहे हैं उनके खिलाफ कुछ स्टैंड लेगी, लेकिन नहीं, जल्दी ही यह फ़िल्म अपने उस मुगालते में जाती है जो उसको दिखाना है और जो एक संदेश देना है। फ़िल्म में आसिफ जो है वो जागो अवाम का मेंबर है। जागो अवाम भूत प्रेत के खिलाफ एक आंदोलन चलाते हैं और इस अंधविश्वास को ख़त्म करने का मूवमेंट करते हैं। फ़िल्म में पता नहीं क्यों ये संवाद डाला गया है आसिफ के ज़ुबान से कि जिस दिन मैं भूत देखूँगा उस दिन चूड़ियाँ पहन लूँगा। चूड़ियाँ पहनने का मुहावरा इतना पारंपरिक ऑर्थोडॉक्स और घटिया है।
अगर जागो अवाम में कोई लड़की काम करे और वो भूत प्रेत के खिलाफ काम करे और उसे अगर भूत दिख जाए तो वो क्या कहेगी? और फिर चूड़ियाँ पहन लेने का क्या मतलब है? इतने पिछड़े संवाद आप इक्कीसवीं सदी के दूसरे दशक के अंतिम साल में लिख रहे हैं और फिर भी उम्मीद कर रहे हैं कि लोग हंसे, लोग इंटरेस्टेड हों। एक जगह एक सीन में अक्षय कुमार पर जब भूत सवार होता है और वो घर की बहू पे अटैक करते हैं तो उनको कहते हैं कि तेरा पति टेढ़ा है लेकिन तेरा है। इस निरर्थक संवाद का क्या करें? तो फरहाद सामजी की फिल्म ऐसे ही संवादों से भरी हुई है। फिल्म का क्लाइमेक्स जब आता है, जब सचमुच लक्ष्मी आती है और लक्ष्मी के साथ जो हुआ है, जब सारा किस्सा सुनाया जाता है, तब जाकर के एक रुचि बनती है और फिर लगता है कि अब क्या होगा। लेकिन फिल्म को देखें आप कि एक व्यक्ति, एक युवक जो ऐसे अंधविश्वास के खिलाफ काम करता है, भूत को उसी के बदन पर लाया जाता है और फिर वो उससे आवेशित होता है, पोसेस्ड होता है और फिर उसके अनुसार बिहेव करता है। ज़रूर उसके मन में, उसके तार्किक मन में ये बात आती है कि लक्ष्मी के साथ अन्याय हुआ है और उसको न्याय मिलना चाहिए, यह उसका तार्किक मन सोचता है। लेकिन बदला लेने के लिए जिस ताकत की ज़रूरत है वह उसे उस भूत से ही मिलता है। तो ये बहुत ही कुछ आधारहीन तर्कों के सहारे फिल्म आगे बढ़ती है और एक संदेश तक कैसे भी इसको पहुंचना है, वह संदेश है कि किन्नरों को भी समान अधिकार मिला हुआ है, उनके साथ किसी प्रकार का अन्याय नहीं होना चाहिए। इससे भला कौन असहमत हो सकता है। लेकिन इस बात को कहने के लिए जो तरीका अपनाया है राघवेंद्र लॉरेंस ने और अक्षय कुमार ने, वह कहीं से भी संतुष्ट नहीं करता है। तो घोर निराशा होती है इस फिल्म को देख करके। अक्षय कुमार जो पिछले कुछ दिनों से काफ़ी पॉपुलर हैं, पता नहीं उनकी पॉपुलैरिटी पे इस फिल्म का क्या असर पड़ेगा, क्योंकि यह ओटीटी प्लेटफॉर्म पर आ रही है। लेकिन यह फिल्म डिसअपॉइंट करती है। और मुझे आश्चर्य है कि RaghavendraLawrence, जिन्होंने ओरिजिनल फिल्म भी किया और जिसमें एक्ट भी किया था उन्होंने, वो ऐसी फिल्म ऐसे एडेप्टेशन के लिए कैसे तैयार हुए? क्या उनको नहीं लगा कि यह जो हिंदी फिल्म है वो उनकी मौलिक फिल्म से काफ़ी खिसक गई है? अगर किसी ने कंचना और लक्ष्मी देखी हो, वह सही तुलना कर के बता सकता है कि रीमेक में क्या-क्या छूट गया। जी हाँ, मैं इस फिल्म को, जी हाँ, ये छूट गया, इस फिल्म को मैं सिर्फ डेढ़ स्टार देना चाहूँगा।